नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आशा है आप सभी स्वस्थ होंगी। आइए आगे बढ़ते हैं, इस हाथ का Analysis करते हैं। यह एक औरत की हाथ है। इनका उम्र अभी उनतीस साल चल रहा है। इनकी ज़िंदगी के बारे में भी बहुत कुछ जानना चाहता है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। इस इनकी हथेली के मुख्य रेखा के ऊपर पहली नज़र डालते हैं। दोस्तों, यह है इनकी लाइफ लाइन यानी जीवन रेखा, जो ये आपका भाग्य रेखा के साथ ज्वाइन होकर के फिर आ गया है केतु की पर्वत पर, स्थान पर। यानी इनका भाग्य रेखा बहुत हद तक तो अच्छा ही है। इनका उम्र कम से कम आप पकड़ सकते हैं seventy two seventy five years, आप इनका आयु का अनुमान लगा सकते हैं। साथ में ये मस्तिष्क रेखा, जो ज़िंदगी की रेखा के साथ मस्तिष्क लाइफ लाइन के साथ जुड़ा हुआ है, तो पहले तो बोल देता हूँ, इनका मस्तिष्क रेखा जो भी है बिल्कुल बढ़िया है, स्वस्थ है, चंद्र पर्वत की ही ओर आके पहुँचा है। अभी आइए इनका हृदय रेखा के ऊपर चलते हैं। ये दोस्तों है हृदय रेखा, जो हार्ट लाइन भी बोलते हैं, और साथ में एक रेखा जो शनि पर्वत की ओर, शनि पर्वत के नीचे गया हुआ है, यानी दो भागों में बांटा गया है इनकी हृदय रेखा। बहुत हद तक इनका रेखाई जो है बढ़िया है, मुख्य रेखा अच्छा है, स्वस्थ है। अभी आइए, ये औरत तो अपने फैमिली के साथ तो बहुत अटैच है, क्योंकि ये दर्शाता है, क्योंकि इनका ब्रेन लाइन जो है, मस्तिष्क रेखा जो है, यहाँ से यहाँ तक जुड़ा हुआ है, आप देख पा रहे हैं। यह बहुत हद तक अटैच है। बहुत सारा सवाल जो है इनके, इनने हमको बोला हुआ है, तो इनका सवाल अगर हम बोलते जाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। वीडियो कम से कम एक डेढ़ घंटा हो जाएंगे। एक डेढ़ घंटा बहुत लंबी होते हैं वीडियो, इसलिए समूह यानी शॉर्ट स्टोरी में ही इनका हथेली का Analysis करेंगे। आइए अभी तर्जनी उंगली की ओर चलते हैं, उसके बाद बृहस्पति पर्वत के बारे में बोलेंगे। यह तर्जनी की उंगली की पहली पर बिल्कुल बढ़िया है, दूसरा भी अच्छा है, तीसरा भी बहुत हद तक स्वस्थ है। इनका उंगली बहुत बढ़िया है, तर्जनी की उंगली। साथ में दोस्तों ये उंगली सीधा भी है, बहुत हद तक अच्छा है। साथ में दोस्तों इनका बृहस्पति पर्वत जो है, इनकी हथेली में सबसे ज़्यादा और बेहतरीन है इनका बृहस्पति रिजल्ट देने में बाध्य है, बहुत अच्छा है, स्वस्थ। बृहस्पति के जो भी गुण पाया जाता है, हर गुण का ये भागीदारी है, इनको भाग में मिला हुआ है। ज्ञान जितना इनका अर्जन करना चाहिए उतना ज्ञान इनके पास है। गृहस्थी कैसे संभालना है उसका भी ज्ञान है। थोड़ा बहुत छोटा मोटा तो इधर उधर का करेक्टर में कुछ कमियां पाया जाता है, उसके विषय में भी हम बाद में बात करेंगे। तो आइए, बृहस्पति जो इनका है बहुत हद तक अच्छा है। अभी आइए मध्यमा उंगली की ओर चलते हैं। मध्यमा उंगली पहली पर जो है सूर्य की ओर झुका हुआ है, दूसरी पर जो है बिल्कुल बढ़िया है, सीधी है, तीसरी पर जो है बिल्कुल स्वस्थ है, अच्छा है, आपको दिख पा रहे हैं। ये दोनों पर जो बिल्कुल बढ़िया है, अच्छा है, लेकिन ये तीसरा पर जो है बहुत हद तक अच्छा नहीं माना गया है सूर्य की ओर झुका होने से। अभी आइए पर्वत की ओर चलते हैं। पर्वत जो है इनका बहुत अच्छा ही है, बहुत ज़्यादा मैं ये नहीं बोलूँगा कि ख़राब है। इनका पर्वत से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनका ज़िंदगी में शनि का कम से कम विशेषता जो है सिक्सटी परसेंट तक इनका ज़िंदगी में ये रिजल्ट देने में बाध्य है। साथ में दोस्तों सूर्य की ओर चलते हैं। पहली अनामिका की उंगली देख लेते हैं। अनामिका के पहली पर बिल्कुल बढ़िया है, दूसरा जो है स्वस्थ है, अच्छा है, तीसरा पर जो है बिल्कुल बहुत हद तक अच्छा है। लेकिन दोस्तों दूसरा पर में भी थोड़ा चिंता का विषय है, क्योंकि देखिए थोड़ा सा आड़ी रेखाएं हैं जो ये थोड़ा सा अपना मान प्रतिष्ठा में थोड़ा आरोप लगा सकते हैं, थोड़ा सा फिफ्टी परसेंट का चिंता बने रहते हैं। इनका पर्वत जो है ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है, इस हिसाब से अच्छा है। लेकिन दोस्तों एक बात और भी है, रेखाएं भी बहुत हद तक बना हुआ है, अच्छा ही बना हुआ है। माना कि ये त्रिभुजी बना, सॉरी त्रिशूल बना हुआ था, लेकिन बाद में ये इंद्र की वज्र की तरह ही बन रहा है, देख पा रहे हैं आपको। ये देखिए बहुत हद तक अच्छा है, लेकिन मैं बार बार बोला हुआ हूँ कि सूर्य हो या शनि हो या बुध हो या बृहस्पति हो, कहीं पर भी एक एक खड़ी रेखा होने से बहुत हद तक अच्छा होता है, इसको स्वस्थ माना जाता है। ओवरऑल इनका जो सूर्य है कम से कम सेवेंटी परसेंट तक रिजल्ट देने में बाध्य है इनके हथेली में। अभी ये कनिष्ठा उंगली की ओर चलते हैं, उसके बाद बुध पर्वत के बारे में बोलेंगे। ये पहली पर बिल्कुल बढ़िया है, लंबी है। दूसरा पर जो है ये भी अच्छा ही है। तीसरा पर जो है बहुत हद तक अच्छा नहीं माना गया है, क्योंकि इसमें बहुत ढेर सारा आड़ी रेखाएं जो है काट रहा है। ये आड़ी रेखाएं जो है ये इनका सोच को, इनको इंटेलिजेंस को, इनका बुद्धि को थोड़ा जो है नेगेटिविटी लाता है, लेकिन उसमें भी कोई दोहराई नहीं है, क्योंकि शनि सॉरी बुध और सूर्य को दोस्ती बहुत हद तक अच्छा बना रहता है। किसी भी कुंडली आप उठा के देख लीजिए देख लीजिए, सूर्य और बुध अगर एक घर में पड़ा होंगे, यानी दूसरा भाव, पहला भाव, चौथा भाव, पंचम भाव, सप्तम भाव, नवम भाव, दसम भाव या एकादश भाव, इसमें हमेशा अच्छा ही रिजल्ट देते हैं दोस्तों। तो इस हिसाब के इनका जन्म कुंडली में भी बहुत अच्छी तरह से सूर्य और बुध का युति बने होंगे, क्योंकि ये सूर्य की ओर ही झुका हुआ है। तो इस हिसाब से इनका बहुत हद तक अच्छा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा जो है कमियां है जो बुध की ओर दर्शाता है, ये आड़ी रेखाई जो है बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता है, इसको शुभ अशुभ बोलते हैं दोस्तों। बुध की जो भी गुण होंगे उस गुणों में थोड़ा वृद्धि इजाफा कम होंगे। तो अभी आइए पहले मंगल की ओर चलते हैं। मंगल ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है, बहुत हद तक तो अच्छा ही है। दूसरा मंगल जो है ये भी बहुत हद तक अच्छा ही है, ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है। इस हिसाब से इनका मंगल जो है कम से कम सेवेंटी परसेंट रिजल्ट देने में बाध्य है इनके हथेली में। ये मार्स बोलते हैं, बहुत हद तक इनका जो मार्स जो है बहुत हद तक अच्छा है। ये पहली दिशा और ये दूसरा बहुत हद तक अच्छा है। मार्स का एरिया यहाँ तक होता है, बहुत हद तक अच्छा है, ना ज़्यादा कटी फूटी है ना दाग धब्बे वाले हैं, कोई रेखा कहीं से आकर भी कटे नहीं है। इस हिसाब से इनका मंगल जो है बहुत हद तक अच्छा है। अभी आइए संदर पर्वत की ओर चलते हैं। संदर पर्वत ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है, ना कोई दाग धब्बा है, ना कोई रेखा है आकर के जालीनुमा बना हुआ है, बहुत हद तक अच्छा है। इनका पति जो है बहुत अच्छा मिले हैं, इनको इनकी इशारों में नाचने वाले पति मिले हैं। अभी आइए शुक्र की ओर चलते हैं, जो सुख सुविधा के मालिक होते हैं उनके ऊपर चलते हैं। शुक्र पर्वत जो है ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है, बहुत हद तक अच्छा है, स्वस्थ है। इनका सेक्स लाइफ जो है बहुत हद तक अच्छा रहेगा। कम से कम ये महिला जो है 55 इयर्स तक इनका सेक्स संबंधी कोई प्रॉब्लम आने वाले नहीं है। भोग विलास के लिए भी सही रहेंगे। लग्जरियस लाइफ जो है ये अपनी तरफ से जी सकते हैं, बहुत हद तक चल सकते हैं। इनका भाग्य रेखा भी आप देख पा रहे हैं, ये इंडिपेंडेंट है, लेकिन जा कर के मस्तिष्क रेखा से ही ख़त्म हुआ है। तो ये थोड़ा आगे जाकर हृदय रेखा को क्रॉस करके अगर शनि पर्वत की नीचे अगर हो जाता तो बहुत हद तक अच्छा होता, लेकिन इसमें भी कोई दोहराई नहीं है। मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा क्रॉस ना किया हो तब भी हृदय रेखा से एक शाखा निकल करके ये देखिए शनि पर्वत को नीचे पड़ा हुआ है। तो इस हिसाब से इनका भाग्य रेखा बहुत ख़राब है, ये बोल नहीं सकते, बहुत हद तक सही भी है। कम से कम इनकी ज़िंदगी में सेवेंटी परसेंट से ऊपर ही इनका लाभ मिलना तय है शनि की भाग्य रेखा को लेकर। अभी आइए अंगूठा की ओर चलते हैं। अंगूठा की पर पहली बहुत बढ़िया है, दूसरा बहुत बढ़िया है, तीसरा भी बहुत हद तक अच्छा है। और साथ में दोस्तों ये औरत जो है, ये महिला जो है बहुत बुद्धि वाला भी है। ये यबो का सीन भी बना हुआ है। जब इनने मेरे साथ बैठ करके जब इनके हथेली प्रिडिक्शन किया था तब मैंने अपनी आंखों से ही देखा, यहाँ बहुत बढ़िया स्वस्थ एक यबो बना हुआ है आंखों की तरह। तो इसको बहुत हद तक अच्छा माना गया है, इनके लाइफ के लिए अच्छा है। यह बहुत बढ़िया सोच सकते हैं, किसी दूसरे आदमी को सामने बैठा हुआ आदमी को ये पढ़ सकते हैं, इसके बारे में ये क्या सोच रहा है, वो आदमी क्या करने वाला है, वो आदमी क्या करेगा, ये सब जो अंदाज़ा है ये औरत महिला जो है लगा सकते हैं। साथ में दोस्तों ये देखिए बारीक बारीक से जो रेखाएं हैं ये आपको देखने को मिल जाएंगे शुक्र पर्वत में। बहुत हद तक इसको अच्छा माना गया है। जिस जिस क्षेत्र में जिस जिस ग्रह को ये देख रहा है उस उस ग्रह का नतीजा रिजल्ट यानी मिलने वाला है इनको। साथ में दोस्तों एक है देवगुरु, ये भी बहुत हद तक अच्छा है। और दूसरा है दानव गुरु, जो राक्षस का गुरु मानते हैं शुक्राचार्य को, गुरु शुक्राचार्य को, वो भी बहुत हद तक अच्छा है। और ये बृहस्पति भी बहुत हद तक अच्छा है, यानी दोनों गुरु जो है इनके लिए शुभ है। साथ में दोस्तों ये औरत जो है चंद्र पर्वत इनको पति को भी दर्शाता है, बृहस्पति गुणों के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है, सूर्य की ओर भी बहुत हद तक अच्छा माना जाता है। क्योंकि इनको हम बार बार बोल रहे हैं, ये औरत महिला जो है बहुत खूबसूरत है देखने में। इनका खूबसूरती जो है 55 इयर्स तक बॉल बिल्कुल बने रहेंगे। 55 इयर्स तक इनका सुंदर सौंदर्यता जो है, इनका गुड लुकिंग जो है ये बने रहेंगे बहुत 55 इयर्स तक। बाद में भी बनेंगे ऐसा नहीं है, लेकिन 55 इयर्स तक इनको ऐसा लगेगा कि ये कम से कम 30 साल की है या 32 साल की उम्र का लग रहा है, ऐसे इनको देखने को मिलेंगे। साथ में दोस्तों ये शनि की जो पहली पर जो है मध्यमा उंगली, ये इस तरफ़ झुका होने से बहुत हद तक अच्छा नहीं माना गया है, क्योंकि इनका पति जो है इनके हाथों के अंदर ही है। ये जब भी बोलेगा कि उठ उठ जाएगा, जब बोलेगा बैठ बैठ जाएगा। यानी थोड़ा पति के ऊपर थोड़ा तानाशाही जैसे ही बनने का योग इनके बन रहा है। और बाद में जब हम इनको सामने बैठ कर के ये बात बोला तो ये इनने बोला कि सौ प्रतिशत अपने सही बोले हैं, मेरा कोई भी बात मेरा पति काटता नहीं है। इस हिसाब से दाम्पत्य जीवन जो है बहुत हद तक अच्छा रहता है, लेकिन दोस्तों ये तानाशाही होना ही बहुत अच्छा नहीं माना जाता है। थोड़ा इसमें धीरज रखना बहुत हद तक अच्छा है, क्योंकि इनका बुध जो है बहुत हद तक मैं अच्छा नहीं मानता हूँ, क्योंकि इनका जो आड़ी रेखाएँ हैं ये मुश्किलें बढ़ा देंगे किसी भी हालत में। और दोस्तों एक बात और बता दें, ये इनका विवाह रेखा है तो यहाँ थोड़ा हल्का सा झुका हुआ है, तो इसको भी दर्शाता है कि ये बहुत हद तक शुभ नहीं माना गया। मैं अपनी सलाह की तौर से इनको बोला हुआ हूँ कि तानाशाही जो है ये थोड़ा बहुत कम कर दे, तानाशाही नहीं करना चाहिए, अपने पति के साथ दोस्त के जैसा व्यवहार करें, क्योंकि अपने पति को कभी कभार अपना पिताजी की रूप गुणों में भी देखा जाता है। हर औरत चाहता है अपना पिताजी के जैसे ही उनको मर्द मिले, हस्बैंड मिले। तो इस हिसाब से ये जातिका को, इस महिला को मैंने बहुत प्यार से समझा दिया है। अगर ये समझ ले तो इनकी ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छा रहेगा, बाद में बुढ़ापा जो रहेगा बहुत अच्छा भी रहेगा। ये देखिए दोस्तों, क्योंकि हम बोल रहे हैं ये जीवन रेखा, ये ऊर्ध्व रेखा भी इसमें बना हुआ है, तो इनका लाइफ का अंतिम जो शरण रहेगा बहुत हद तक अच्छा ही रहेगा। अगर तानाशाही कैरेक्टर को अगर अप्लाई करेंगे बाद में ये मुश्किलें जो है बढ़ते जाएँगे। औरत जो है दिल का लेकिन बहुत अच्छा ही है, ये देख पा रहे हैं दो भागों में विचलित हो जा रहा है, तो बहुत हद तक तो अच्छा है। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि ये अच्छा नहीं है, औरत अच्छा है। हर किसी को अच्छा होना अच्छा लगता है, तभी एक सुखमय जीवन जी सकते हैं, एक दाम्पत्य जीवन जो है स्वस्थ रहते हैं। हालाँकि अभी एक औलाद की माँ है ये औरत, तो एक औलाद के योग जो है बाद में भी बन रहे हैं, तो इस हिसाब से इनका हथेली जो है बिल्कुल बहुत बढ़िया है। अभी देखिए इनका राहु की क्षेत्र जो है ये भी बहुत हद तक सही भी है, अच्छा भी है। कम से कम इनका फिफ्टी परसेंट में इनका रिजल्ट देने में बाध्य है, लेकिन केतु की स्थान जो है बहुत हद तक अच्छा है। कम से कम ये 80 परसेंट तक रिजल्ट ज़रूर देंगे, क्योंकि कुंडली में भी राहु केतु अगर चलते हैं तो हम लोगों को दिखाई देता है, आमने सामने रहता है। कहीं पे अगर राहु बिगड़ गया तो केतु संभाल लेता है, केतु का परिस्थिति अच्छा आता है। कभी कभार क्या होता है, केतु अगर ख़राब होता है तो राहु का परिस्थिति अच्छा होता है। इनको ताल मिल करके जो है इनका रिजल्ट जो है फिफ्टी फिफ्टी ही मिलते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ से यहाँ तक जो एरिया होता है, ये जो एरिया होता है इसको आप मान के चलिए एयर एलिमेंट बोल कहा जाता है। एयर एलिमेंट अगर सही हो जाता है ना किसी भी आदमी या औरत के, बहुत हद तक अच्छा होता है। लेकिन इनका एयर एलिमेंट जो है बहुत हद तक अच्छा नहीं है, क्योंकि शनि भी रिजल्ट देने में हंड्रेड परसेंट तो रिजल्ट इन पे दे नहीं पाएंगे, लेकिन साथ में ये राहु भी दे नहीं पाएंगे। लेकिन केतु जो है बहुत हद तक अच्छा है, स्वस्थ है। और ये यहाँ में भी नीचे में भी तीन मणिबंध रेखा बिल्कुल बढ़िया से बना हुआ है। जिस टाइम हमने इनका हथेली Analysis किया था सेम टू सेम सामने आमने सामने बैठ करके, तो उस टाइम हमने बहुत ध्यानपूर्वक इसमें नज़र डाला था। इनका प्रगति क्या है, अपना स्वामी को लेकर प्रगति बहुत अच्छी तरह मेंटेन कर सकते हैं, क्योंकि ये शनि की सॉरी इनका स्वामी की स्थान है, बहुत हद तक अच्छा है। और स्वामी की रेखा से ऐसे रेखा बना हुआ भी है। साथ में दोस्तों ये फ्रेट लाइन के साथ से एक तो त्रिभुज भी बहुत हद तक आपको दिख रहा है, बन रहा है। बहुत मनी टेंगल भी बोलते हैं, त्रिभुज भी बोलते हैं। ये बहुत शुभ होता है, बहुत हथेली में खूब कम पाया जाता है इस तरह सा त्रिभुज। अगर किसी औरत या आदमी के हथेली में अगर इस तरह सा त्रिभुज बनते हैं तो उसका लक्षण जो है उसका शुभता में तीन गुना ज़्यादा और बढ़ोतरी करवा देते हैं। ओवरऑल इनका हथेली जो है बहुत हद तक अच्छा है, कम से कम सेवेंटी फाइव परसेंट जो है रिजल्ट देने में बाध्य है, बहुत बढ़िया है। कम से कम सौ में से अस्सी प्रतिशत जो है ये रिजल्ट भोग सकते हैं। क्योंकि मैंने पहले भी बोला इनका गुरु देव गुरु बृहस्पति भी बहुत हद तक सही है और ये दानव गुरु शुक्राचार्य भी बहुत हद तक अच्छा है। एक ही हथेली में दोनों गुरु अच्छा होना बहुत हद तक अच्छा ही माना जाता है। दो गुरु होने का अच्छा होने का मतलब ये भी नहीं बनता है कि ये अपने पति के ऊपर थोड़ा हावी हो जाए, तानाशाही हो जाए। तो ये इस औरत को भी मैंने समझाया हुआ है, अगर ये समझ ले तो इनकी ज़िंदगी के लिए बहुत बेहतरीन गुजरने वाले हैं। अंतिम चरण इनकी जो भी है बहुत हद तक अच्छा है। ये लाइफ लाइन भी और सॉरी भाग्य रेखा भी आप देख पा रहे हैं बहुत हद तक। ये देखिए यहाँ से आ कर के फिर यहाँ से जा कर के यहाँ आया हुआ है। तो ये मस्तिष्क रेखा क्रॉस करके हृदय रेखा के पास गए नहीं है, लेकिन ये हृदय रेखा जो है आगे जाके दो मुही हो करके एक रेखा यहाँ परमानेंट पड़ा हुआ है। तो इस हिसाब से इनका मनी रिलेटेड बहुत हद तक तो इशू रहने वाला नहीं है, क्योंकि इनका अपना जन्म देने वाला पिताजी माताजी का भी घर जो है बहुत हद तक अच्छा है। मनी रिलेटेड इशू इनका कभी भी आने वाला नहीं है। अगर पति के यहाँ से थोड़ा कमजोरी महसूस हो गया तो अपने पापा के यहाँ से ये रिकवर हो सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह सा अगर रेखाएं आपके हथेली में भी है तो इनका रिजल्ट जो इस औरत के बारे में हमने बोला वही रिजल्ट आपके साथ भी सेम प्रिडिक्शन होंगे, उसका सीधा सा मतलब वही दर्शाते होंगे। अगर दोस्तों इस वीडियो को अगर पसंद आए तो कम से कम आप लाइक कीजिए, कम से कम दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में बेल आइकन का दबाना ना भूलिए। साथ में एक तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर लिख के भेजिए। आपका कमेंट का बहुत दिल से हमें इंतज़ार रहता है। आपका अच्छा अच्छा कमेंट अगर हम पढ़ लेते हैं तो हमको भी बहुत अच्छा लगता है। तो अबाउट सेक्शन में आप जा कर के मेरा वहाँ व्हाट्सएप नंबर भी पड़ा हुआ है। साथ में दोस्तों अगर आप कॉल कर सकते हैं तो कॉल भी, फ़ोन भी कर सकते हैं आप दोस्तों। तो अभी विदा लेने के टाइम आ गया है, मैं अभी इजाज़त लेता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।